वैसे तो ऑस्ट्रेलिया वीज़े में अड़तालीस आवर से लेकर सैंतीस दिन में ऑस्ट्रेलिया की जो फॉरेन मिनिस्टर है उसकी स्पीच आप में से कुछ लोगों ने सुनी। फीफा जो वर्ल्ड कप हो रहा है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में हो रहा है। So hey guys, so welcome back to the channel. So भाइयों, सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी भी अस्सी से नब्बे परसेंट ऑडियंस ऐसी है जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। मैं आप लोगों के लिए नए नए अपडेट लेके आता रहता हूँ। बहुत सारी कंट्रीज़ नए नए अपडेट निकालती रहती है, वीज़ा में कुछ ना कुछ चेंजिंग करते रहते हैं। तो आज का ये वीडियो है, ये आज ऑस्ट्रेलिया में क्या कुछ चल रहा है, ऑस्ट्रेलिया वीज़ा में कितना टाइम लग रहा है, ऑस्ट्रेलिया वीज़ा में हाल ही में टूरिस्ट वीज़ा में क्या अपडेट आए हैं, वर्क परमिट का क्या सीन है, और स्टडी वीज़े के भी आजकल मुझे बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं। लेकिन मैंने अगेन आपको बताया है कि वर्क परमिट और स्टडी वीज़े पर आगे अपडेट दूंगा मैं। लेकिन आज कुछ ज़रूरी था, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि ऑस्ट्रेलिया वीज़े में अभी टाइम क्या लग रहा है, राइट सिनेरियो क्या है, क्या कुछ नए अपडेट आए हैं। अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया की जो फॉरेन मिनिस्टर है उसकी स्पीच आप में से कुछ लोगों ने सुनी होगी। मैंने भी दो बार उसको इंग्लिश में आ, या यानी कि हेडफोन लगा के सुना, क्योंकि मेरी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मुझे फिर भी दो बार सुना तो मुझे समझ आ गया। ज़्यादातर तो उन्होंने जो स्पीचेस में बोला है वो जो इलीगल आ रहे हैं उनके लिए, और उन्होंने जो ऑस्ट्रेलिया में पी आर को लेकर थोड़ा बहुत उन्होंने कुछ प्रोग्राम लॉन्च किए हैं, वो एक अलग वीडियो बनेगा उसका, वो अपनी इस आज की वीडियो में वो कैटेगरी नहीं है, वो बाद में बात करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बता दूं। बहुत सारे लोग मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर रहे हैं और मैं उनका रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूं, मैं माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि मेरे पास सत्रह सौ से अठारह सौ मैसेज इंस्टाग्राम पर आ गए हैं और मैंने जिन लोगों को व्हाट्सअप का नंबर दिया है उन लोगों से भी बात नहीं हो पा रही है, क्योंकि मेरा व्हाट्सअप पूरा हैक हो चुका है। यानी कि हैक का मतलब है कि ऐसे हैक नहीं हुआ है, यानी कि मैसेज बहुत आ रहे हैं। मैं इसलिए मैंने एक सिस्टम किया है जिसके सिस्टम के तहत मैंने कल से लेके आज तक मैंने कम से कम आप मान के चलो अट्ठाईस लोगों से बात कर चुका हूँ। मैं मैंने दो सौ रुपये फ़ीस रखी है। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, ये सभी लोगों ने मुझे दो सौ दो सौ रुपये डाला है। देखो भाइयों, इसको गलत वे में मत लेना, दो सौ रुपये से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन एक जेन्युइन बंदे का पता लग जाएगा कि इसको एक्चुअल में कोई मुझसे हेल्प चाहिए या इसको कुछ पूछना है। ठीक है, मेरा भी समय बहुत कीमती है। मुझे पूरा दिन मैं काम करता हूँ लैपटॉप पर, सारा दिन वीज़े अप्लाई करता हूँ। कल भी मैंने कम से कम पाँच वीज़े अप्लाई किए, दो रात में किए, तीन बजे सोता हूँ मैं सुबह। तो मेरा भी टाइम बहुत कीमती है। दो सौ रुपये से एक एक्चुअल बंदे का पता लग जाता है। दो सौ रुपये की बात नहीं है। बहुत सारे लोग उसको बोल रहे हैं कि मैं भी पैसा कमाने के लिए कर रहा हूँ। भाई देखो ये बात सही है, आप मान सकते हो इसको। दो सौ रुपये से कोई आपका कुछ नहीं होता है। जिसको एक्चुअल में मुझसे बात करनी है तो प्लीज़, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि दो सौ रुपये आप लोगों को ऐसे फ़ोन पे करने हैं। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। फ़ोन पे करने के बाद आप लोग गलती क्या कर रहे हैं, लोग क्या कर रहे हैं, जैसे नंबर नहीं सेंड कर रहे हैं तो मेरे पास नंबर नहीं आएगा। आपको उसी चैट बॉक्स में जाकर अपना नंबर छोड़ना है, मैं आपको कॉल कर लूँगा। आज मुझे सुबह आठ लोगों ने पैसे डाले हैं, दो सौ रुपये के हिसाब से सोलह सौ रुपये मुझे सुबह तक आ चुका है। उन आठों बंदों से मैं बात कर चुका हूँ। मैं कॉल करने में दस से पंद्रह मिनट का समय लग सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग पैसा डाल रहे हैं, मैं उनसे बात कर रहा हूँ। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर कोई ज़रूरी है मुझसे बात करना चाहते हो तो ये क्यू आर कोड आप लोग जो देख रहे हो इस पर दो सौ रुपये फ़ोन पे करके आप लोग मुझे अपना नंबर छोड़ दो, मैं आपको ज़रूर कॉल बैक करूँगा। इसको आप चाहे मेरा लालच समझो चाहे कुछ भी समझ सकते हो, ठीक है। वीज़ा फ़ीस करने की जो मेरी फ़ीस है, वीज़ा अप्लाई करने की, वो पाँच हज़ार रुपये वो फिक्स है, ठीक है। तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं। आज मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया में अभी इन दिनों ऑस्ट्रेलिया वीज़े में टाइम कितना लग रहा है। नंबर पहला क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रेलिया वीज़े में अभी टाइम क्या लग रहा है, तो मैं बता देता हूँ। देखो भाइयों, वैसे तो ऑस्ट्रेलिया वीज़े में अड़तालीस आवर से लेकर सैंतीस दिन में रिजल्ट इन्होंने लिखा हुआ है, यानी कि आप मान के चलो कि अड़तालीस आवर में अगर रिजल्ट भी दे सकते हैं वो लोग, अगर ना दें तो सैंतीस दिन, मतलब सैंतीस दिन से ऊपर ऑस्ट्रेलिया में टाइम नहीं लगेगा किसी का भी। ये आप लोग सैटरडे संडे निकाल के काउंट कर सकते हो। वैसे मुझे पता है दो से तीन वीक में टाइम में रिजल्ट आ जाता है, लेकिन कुछ लड़कों के बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं मुझे कि हमारा दो हफ्ते हो गए, तीन हफ्ते हो गए, रिजल्ट नहीं आया। तो पेशेंस रखो, बहुत ज़्यादा फाइलें आ गई हैं। और आपको बता दूँ, ये देखो, ये तीन वीज़ा मैं फिर आपके लिए लेके आया हूँ। ये लो तीन वीज़ा, मैं यहाँ पर थोड़ा हाइड कर देता हूँ बंदे की प्रोफाइल। ये देखो तीन वीज़े, ये चलो मैं इसके ऊपर कुछ लगा दूंगा। ये देखो दो न्यूजीलैंड के हैं और एक ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा है। बहुत सारे लोगों को मैं बता दूं ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड अभी भी वीज़े दे रहा है, ये देख सकते हो आप लोग। ये तीन वीज़े और आए हैं और ये पांच वीज़े पहले के पड़े हैं। ये पांच वीज़े पहले के हैं जो मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, और ये तीन वीज़े जो कि आ, कल और आज एक सुबह मिला है मुझे, ये दो कल के हैं, ठीक है। उसके बाद एक रिफ्यूज़ल आई है हमारे पास, क्योंकि सब चीज़ें बतानी ज़रूरी हैं। रिफ्यूज़ल है वो स्विट्ज़रलैंड की है, वो मैं बाद में बात करूँगा, वो आज का टॉपिक नहीं है। तो भाइयों आज ऑस्ट्रेलिया वीज़े में टाइम लग रहा है, पेशेंस रखो, वीज़ा रिजल्ट आ जाएगा। दूसरा है कि ऑस्ट्रेलिया वीज़ा जो सब क्लासेस सिक्स हंड्रेड है, जो टूरिस्ट वीज़ा है, उसके लिए बहुत सारे लोग मुझे अभी भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि भाई इसमें कोई हाल ही में कोई नया अपडेट आया है तो आप प्लीज़ हमें बताओ। मैं आपको बता दूं कि अभी दो तीन अपडेट इन्होंने किए हैं। एक क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत सारे लोग अभी भी कन्फ्यूज़न में हैं कि वो स्टैम्प जो बैंक स्टेटमेंट होती है ना, वो क्या करते हैं कि पहले पेज पे या लास्ट पेज पे स्टैंप करवा लेते हैं। भाइयों आपको सारे पेजों पर स्टैंप करवाना है, साइन करवाने हैं बैंक के कर्मचारी के, और आपको अपलोड करनी है। दूसरी गलती लोग क्या कर रहे हैं, जब भी आप लोग खुद वीज़ा अप्लाई कर रहे हो ऑस्ट्रेलिया का, तो ये लोग क्या कर रहे हैं कि उनको डॉक्यूमेंट अपलोड करते वक्त सही से इन्फॉर्मेशन नहीं है, उनके पास ज्ञान नहीं है। आपको क्या करना है, फोल्डर बनाना है। जैसे मान लो आपको six bank bank statement upload करनी है तो फोल्डर का नाम लिखना है my six month bank statement. अगर आपको I T R computation के साथ अटैच करनी है, अपलोड करनी है, तो आपको लिखना है my I T R with computation. Business proof upload करना है तो my business profile या my business information upload कर देना है, ठीक है। ऐसे ही आपको कवरिंग लेटर, आइटनरी, सब चीज़, किसी का नया पासपोर्ट है तो my only लिखना है कि माई पासपोर्ट, और अगर किसी का पुराना है तो लिखना है my old passport, ठीक है। ऐसे करके फोल्डर बना के डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। एक इन्होंने लिखा है कि भाई ये वीज़ा आप लोग लैपटॉप और मोबाइल से भी अपलोड, मतलब लैपटॉप से तो ऑब्वियसली बात है कर सकते हो, मोबाइल से भी आप लोग कर सकते हो। इनकी ऑस्ट्रेलिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने लिखा है फास्टर वीज़ा प्रोसेसिंग टाइम, यानी कि फास्ट सर्विस है। Apply online at any convenient time, जब मर्जी रात को करो, दो बजे करो, आधी रात को करो। Use mobile device to apply, mobile का भी यूज़ कर सकते हो। अटैच डॉक्यूमेंट ऑनलाइन, ठीक है। Check application status, correct mistake और अपडेट डिटेल्स ऑनलाइन। भाई आप अपना स्टेटस को ट्रैक भी कर सकते हो। जैसे मान लो मेरे अभी कुछ वीज़े आज मैंने सुबह ट्रैक किए हैं, मैंने अप्लाई किए हुए हैं ऑस्ट्रेलिया के, तो अभी भी अंडर प्रोसेस दिखा रहा है, ठीक है। तो उसके बाद एक मैं चीज़ और बता दूं, बहुत सारे लोग हैं जो कि क्या, अभी मैंने कुछ दिन पहले भी एक वीडियो बनाई थी, आप लोग सोशल मीडिया पर अप टू डेट रहो। मान लो किसी ने विजिटर वीज़ा अप्लाई किया है, अभी एक लड़की ने कल मेरे से रात को बात करी थी कि वो फीफा वर्ल्ड कप जो ऑस्ट्रेलिया में आगे फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है उसकी भी आप लोग टिकटें खरीद के रख सकते हो, आप लोग वैसे भी वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। ये एक अच्छा पॉइंट है आप लोगों के लिए। आगे आने वाले दिनों में ऑस्ट्रेलिया में जो फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है, मैं आपको डेट बता देता हूँ, मैं अभी कंफर्म नहीं हूँ। FIFA World Cup Australia, FIFA World Cup Australia, तो भाई बिल्कुल बात सही है, फीफा वुमेन वर्ल्ड कप हो रहा है, कितनी तारीख को हो रहा है मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। ये सब सिक्सटी सेवन डेज चलेगा शायद, इन्होंने लिखा हुआ है।
ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा भाई। बहुत बड़ी आपके लिए अपॉर्चुनिटी है। फीफा वर्ल्ड कप है जो वुमेंस फीफा वर्ल्ड कप है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में हो रहा है। ए यू और एन जेड लिखा हुआ है। वाकई में भाई ये इसकी भी टिकटें आप खरीद सकते हो, आप इसका भी प्लान दिखा सकते हो, बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है। और हाँ ठीक है भाई, ये पहला मैच हो रहा है, कितनी तारीख को मैं ये भी बता देता हूँ आपको। सही बात है भाई, फीफा वर्ल्ड कप न्यूजीलैंड आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस होस्ट कंट्री ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, आप इन दोनों कंट्री का, अब तो आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है ये जो फीफा वर्ल्ड कप न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है, उसकी भी आप टिकट खरीद सकते हो, यानी कि आप ये दिखा सकते हो कि आप मैच देखने जा रहे हो, जो कि फुटबॉल का शौकीन हो। और मैं मेरी बात बीच में रह गई थी, अगर आप लोग अपने सोशल मीडिया पर कहीं भी घूमने जाते हो तो उसकी प्रोफाइल आप लोग वीडियो पोस्ट करते रहते हो या फोटो पोस्ट, वो भी एक आप उसका भी स्क्रीनशॉट लेके लगा सकते हो। जैसे मेरे केस में मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरा एक और यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है बॉर्न ऑन एयरपोर्ट। मैं कम से कम बारह कंट्री ट्रैवल कर चुका हूं, तो मेरे को अभी यू के का और स्विट्ज़रलैंड का वीज़ा इसी के बिहाफ पे मिला है। मैंने यूट्यूब की प्रोफाइल बताई थी उनको। तो भाइयों फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है और ये मैं आपको बता देता हूँ और किस डेट को ये शुरू हो रहा है। ये जुलाई में शुरू हो रहा है भाई, जुलाई से लेकर अगस्त तक चलेगा, ठीक है। फीफा जो वर्ल्ड कप हो रहा है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में हो रहा है, वो जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर बीस जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर अगस्त तक चलेगा। तो भाई एक अच्छा मौका है आपके पास ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा अप्लाई करने के लिए। तो ठीक है भाइयों, ये आपके लिए एक अच्छा मौका है कि फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, तो आप लोग इसका भी ट्रैवल दिखा सकते हो। और हाँ, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं। मेरी अगेन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर किसी को मेरे से बात करनी है, ज़रूरी बात करनी है, तो दो सौ रुपये से आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। दो सौ रुपये डालकर आप अपना एक मुझसे बात करने के लिए अपनी लाइक एक अपॉइंटमेंट सिस्टम बुक कर सकते हो। तो मेरा भी समय ना ख़राब हो, इसको चाहे मेरा आप लालच कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए। और अगर इस वीडियो में कुछ छूट गया हो, आपको मैं फिर बता दूँ कि ऑस्ट्रेलिया वीज़े के लिए जो डॉक्यूमेंट चाहिए, पासपोर्ट, आपकी I T R, business proof, अगर कोई सैलरीड पर्सन है तो उसकी सैलरी स्लिप लग जाएगी, और बाकी ट्रैवल आइटनरी और कवरिंग लेटर मैं बना दूंगा। बैंक बैलेंस की जो बात है, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया में बैंक बैलेंस कितना चाहिए, तो ज़्यादा बैंक बैलेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑस्ट्रेलिया वीज़े में आप लोग अगर दस दिन का प्लान दिखा रहे हो तो आप लोग दो लाख रुपए, सवा दो लाख रुपए बैंक बैलेंस भी शो कर सकते हो। कोई ज़्यादा बैंक बैलेंस दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है और कोई पुराना फंड भी नहीं होना चाहिए। मैं फिर बता दूं, ऑस्ट्रेलिया वीज़े के लिए कोई पुराने फंड की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ऐसा ना हो कि कल पैसा डाला हो, कम से कम पंद्रह बीस दिन, एक महीना पहले पैसे डाला हो तो ठीक है। ज़्यादा बैंक बैलेंस मैं तो जिसके भी वीज़े अप्लाई करता हूँ, अभी एक लड़के का एक लाख पचासी हज़ार रुपये भी वीज़ा आया है, तो उसकी जो I T R थी वो ढाई लाख की थी, इसलिए हमने उसका बैलेंस एक लाख पचासी हज़ार रुपये शो किया था। अगर आप लोगों को मुझसे बात करनी है तो दिए गए क्यू आर कोड पे दो सौ रुपये डाल दीजिए, मैं आपको विद इन आधे घंटे के अंदर अंदर कॉल कर लूँगा। अगर आप लोग वीज़ा अप्लाई करवाना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर देना, और नहीं तो जो मैंने तरीका बताया कि दो सौ रुपये फ़ोन पे करने के बाद मैं आपको कॉल कर लूँगा, सारी बातें हो जाएंगी। तो आज की वीडियो में इतना बहुत है, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।